हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको mobile के अंदर आने वाली कॉलिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम का solution बताने वाला हूँ। दोस्तों बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं जब हम कॉल रिसीव करते हैं या कॉल हम जब कनेक्ट करते हैं, कॉल जब हम करते हैं किसी को, तो ऐसे छः प्रॉब्लम्स है कॉमन जिसका solution मैं आपको एक ही इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। दोस्तों ये छः प्रॉब्लम का एक ही solution है। वीडियो को आप कंप्लीट देखें ताकि आप सारी ही प्रोसेस को अच्छी तरीके से समझ पाएँ। वीडियो कंप्लीट अगर आप नहीं देखोगे तो डेफिनेटली आपको ये प्रॉब्लम का solution, जो छह प्रॉब्लम मैं आपको बताने वाला हूं उसका solution नहीं मिलेगा। क्योंकि दोस्तों जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं शायद ही Youtube के ऊपर इस तरीके की प्रोसीजर अवेलेबल हो। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूं कि छह कॉमन प्रॉब्लम्स क्या-क्या आती हैं वो हम देख लेते हैं पहले। तो सबसे पहली प्रॉब्लम जो होती है कॉल ऑटो कट का, यानी जब भी हमें कॉल आता है तो जैसे हम रिसीव करने की कोशिश करते हैं कॉल कट हो जाता है, अगेन कॉल आता है जब हम रिसीव कर पाते हैं, यानी फर्स्ट टाइम जब कॉल आ रहा है तो mobile कॉल रिसीव करने से पहले वो कट हो जा रहा है। तो ये एक दिक्कत होती है, इसका solution मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों जितनी भी प्रॉब्लम्स मैं आपको बताऊंगा उसका एक ही solution है, अलग-अलग solution नहीं है, कॉमन solution है। और जब भी इस तरीके की प्रॉब्लम अगर आपको आती है तो आपको इसी जो solution मैं आपको बताने वाला हूं इसी को फॉलो करना है। तो डेफिनेटली कॉलिंग से रिलेटेड जितने भी आपको इश्यूज आ रहे हैं वो सॉल्व हो जाने वाले हैं। दूसरी चीज़ होती है कि ऑटोमेटिकली loud speaker on हो जाता है। दोस्तों अपने चैनल के ऊपर पुराने कुछ वीडियोस हैं कॉलिंग से रिलेटेड कुछ इश्यूज का solution मैंने, मैंने बताया है। तो इसमें बहुत सारी यूज़र्स की कमेंट आती है कि जब हम कॉल लेते हैं, कॉल रिसीव करते हैं तो हमारा automatic loud speaker on हो जाता है। तो इसका भी solution मैं आपको इसके इस वीडियो के अंदर इस solution में बताने वाला हूँ। तीसरी चीज़ होती है कि हिस्ट्री डिलीट नहीं होती है। जब हम कॉल कनेक्ट कर लेते हैं, बातचीत कर लेते हैं, कभी-कभी हम नोटिस करते हैं कि जो हिस्ट्री है हम डिलीट कर रहे हैं, कोई नंबर को हम डिलीट करना चाह रहे हैं रिसेंट कॉल्स में से, लेकिन वो डिलीट ही नहीं हो रहा है। डिलीट की कमांड हम दे देकर परेशान हो गए लेकिन वो डिलीट नहीं हो रहा है। तो इसका भी solution इसी वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे। अगला जो प्रॉब्लम होता है हिस्ट्री जनरेट ही नहीं होती है। कई बार ऐसे हम नोटिस करते हैं कि हमने बात की और हम नंबर को फाइंड आउट कर रहे हैं, नया नंबर था लेकिन वो लिस्ट में नजर ही नहीं आ रहा है, तो ये भी एक इशू होता है। तो इसका भी ये प्रॉब्लम का भी solution मैं आपको बताने वाला हूँ। अगला जो प्रॉब्लम होता है वो होता है जो सबसे ज़्यादा ये इशू जो है यूजर्स फेस करते हैं कि कॉलिंग स्क्रीन का फ्रंट पर नहीं आना। जब कॉल आता है तो आने के बाद आमतौर पे क्या होता है कि जो जिसका नंबर जिसका कॉल आ रहा है उसका पूरा डिटेल हमें बताया जाता है कौन कॉल कर रहा है, या नंबर है तो नंबर या नाम है तो नाम। तो प्रैक्टिकली क्या होता है कि वो बैकग्राउंड में बजने लगते हैं, यानी जब हमें कॉल आ रहे हैं तो हमें तो रिंग बजती भी सुनाई दे रही है mobile के अंदर, लेकिन प्रैक्टिकली कॉल किसका आ रहा है वो नज़र ही नहीं आता है। स्क्रीन जो सिर्फ हमारा जो हमें वॉलपेपर है, जो ऐप्स है वो नज़र आ रहे हैं, लेकिन किसका कॉल आ रहा है नज़र ही नहीं आता है। तो ये भी एक बहुत ही कॉमन सा प्रॉब्लम है। तो ये भी आज के इसके वीडियो के अंदर मैं इसका solution आपको बताऊंगा। अगला जो प्रॉब्लम होता है नंबर का शो ना होना, यानी जब कॉल आ रहा है तो सिर्फ स्क्रीन नज़र आ रही है, नंबर नज़र ही नहीं आ रहा है या नाम नज़र ही नहीं आ रहा है, तो ये भी एक प्रॉब्लम होता है इसके अंदर कॉलिंग के टाइम, तो इसका भी solution इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए mobile स्क्रीन पर ही मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूं किस तरीके से इस प्रॉब्लम को, इन सारी प्रॉब्लम का जो एक कॉमन solution है वो कैसे करना है। सो फ्रेंड्स, सबसे पहला काम आपको ये करना है, इस solution को सॉल्व करने से पहले आपका जो फ्लाइट मोड है mobile का, इसे ऑन कर लेना है। दोस्तों, इस solution को करने के लिए हमें इंटरनेट की भी ज़रूरत पड़ने वाली है। अभी आप सोच रहे होंगे कि फ्लाइट मोड अगर हमें ऑन ऑन कर लिया तो हमारा तो इंटरनेट बंद हो जाएगा। तो दोस्तों हमें बंद कर लेना है, बस इतनी आप कर लीजिए, बंद कर लीजिए इसे और किसी हॉटस्पॉट से कनेक्ट कर लीजिए इसे, वाईफाई से या किसी और अदर mobile से कनेक्ट कर लीजिए ताकि इंटरनेट हमारा ऑन रहे। ऐसे इसलिए करना है कि जो काम हम करने वाले हैं, जो solution हम करने वाले हैं वो कॉलिंग से रिलेटेड है। अगर इसको सॉल्व करने करते वक्त इसके बीच में ही अगर हमें कॉल आ जाता है तो थोड़ी दिक्कत आ सकती है कि जो चीज़ हम कर रहे हैं वो सही से ना हो। दोस्तों ये बहुत ही यूनिक चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, शायद ही इस तरीके की आ, का solution जो है इंटरनेट पर, Youtube पर मौजूद हो। दोस्तों आप मैं जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे आप करते चलिए, इस जैसे वीडियो हो सकते हैं बट ये नहीं है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आपको आपका जो फ्लाइट मोड है इसे ऑन कर लेना है ताकि हमारा कॉलिंग सर्विसेज ऑफ हो जाए। उसके बाद हमें इंटरनेट कनेक्ट करना है किसी अदर mobile से या तो फिर वाईफाई से। कनेक्ट कर लेने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, देखिए ध्यान से देखिए बराबर। सबसे पहले हमें प्ले स्टोर ऑन करना है। प्ले स्टोर ऑन करने के बाद आपको सर्च करना है फ़ोन ऐप। ऊपर की तरफ यहाँ पर हम टाइप कर लेंगे phone app. Phone app type करने के बाद आप देखें यहाँ पर फ़ोन बाय गूगल, यहाँ पर हमें टाइप करना है। सबसे पहले तो हमें एक काम करना है कि इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है। अभी आप सोच रहे होंगे कि अनइंस्टॉल कर देंगे तो हमारे कॉन्टैक्ट्स ना उड़ जाएगी। दोस्तों कॉन्टैक्ट को कुछ ही नहीं होने वाला है, डोंट वरी, इवन ये ऐप भी नहीं उड़ेगा। अनइंस्टॉल करने पर आमतौर पर एप्लीकेशन हमारे mobile से इरेज हो जाते हैं, बट जो फ़ोन ऐप है इससे होगा क्या कि अनइंस्टॉल करने पर आपके जो अपडेट्स है ना वो रिमूव हो गए। तो हमें करना ही यही है एक्चुअल में कि जो नए अपडेट्स है उसको रिमूव करना है। तो अपडेट रिमूव कर लेने के बाद इसको क्या करना है, जब अनइंस्टॉल करोगे तो यहाँ पर जो है अनइंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर आपको ये कंप्लीट जब प्रोसेस हो जाएगी तो यहाँ पर अपडेट का बटन आ जाएगा, बट अपडेट करना नहीं है, ये केयरफुली आप ध्यान में रखिए। तो अनइंस्टॉल कर लीजिए। अनइंस्टॉल करने के बाद आपको दूसरी और एक प्रोसेस करनी है। देखिए यहाँ पर इसका अपडेट बाकी है। अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले हमारे mobile की सेटिंग में आते हैं। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर हमें जो ऐप्स होता है हमारा उसे सर्च करना है, जहाँ पर ऐप मैनेजमेंट है हमारा, ऐप्स में आना है, ऐप मैनेजमेंट में मैनेजमेंट में आना है। उसके बाद यहाँ पर हमें फ़ोन ऐप को सर्च करना है। दोस्तों आप कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप देखिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए, आपको बीच में दिक्कत आ सकती है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है कि फ़ोन ऐप को सर्च करना है। फ़ोन ऐप सर्च करने के बाद यहाँ पर इसे कुछ कुछ स्टेप्स हमें यहाँ पर फॉलो करनी है। सबसे पहले तो यहाँ पर स्टोरेज में आना है। स्टोरेज में आना है, स्टोरेज यूजेस में आने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन हमें नजर आ रहे हैं। देखो ध्यान में रखिए, इसे घाई नहीं करना है हमें, स्टेप बाय स्टेप कर लिए ताकि कर लीजिए ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें क्लियर कैशे फाइल, नीचे जो बटन लिखा हुआ है, ग्रीन बना हुआ है, इस पर इसको आपको टैप करना है। उसके बाद क्लियर डेटा कर लेना है। इससे भी आपके कॉन्टैक्ट्स पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। इससे सिर्फ होगा क्या, जो अपने रिसेंट कॉल्स है ना वो इरेज हो सकते हैं किसी कंडीशन में, कभी-कभी होते कभी नहीं होते, और कभी अगर हो भी जाते हैं तो वो रिटर्न भी आ जाते हैं जब हम उसको अपडेट कर लेते हैं। लेकिन अगर कोई इंपॉर्टेंट कॉल लॉग है आपका तो उसे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ऐसे कर लीजिए आप। उसके बाद आपको क्या करना है, ये दोनों बटन्स को क्लिक करके डेटा को और कैशे फाइल को डिलीट कर लेना है, इरेज कर लेना है। इसके बाद आपको अगेन प्ले स्टोर में आना है, जहाँ अनइंस्टॉल नज़र आ रहे हैं वहाँ पर अपडेट का बटन नज़र आएगा, इसे अपडेट कर लेना है। बस दोस्तों काम हमारा हो गया, इतना ही आपको सॉल्व करना है। तो ये जो छः solution, छः छः प्रॉब्लम्स मैंने आपको बताए थे, उनका ये solution एक कॉमन solution है, ये ईजीली आपका जो है वो सॉल्व होने वाला है।